Hello friends, North India में दही बलना एक बहुत ही कामन रेसिपी है होली पे जो अल्मोस्ट हर गर में बनाए जाती है और यह रेसिपी बहुत ही शॉर्टकट है और मैंने सिर्फ पांश में बना ली है So without wasting a lot of time in the kitchen आप भी रेसिपी जरूर ट्राय करें and festival enjoy करें साथ में मैं शेर करूंगी ये creative plating for holy pink hues के साथ में दही मैंने kisses बनाया है तो उसके लिए हमें ब्रेट slices लिये हैं उनकी जो sides है वो निकाल ली है एक bowl में मैंने पाने लिया है पानी में मैंने नमक और थोड़ी सी हीन डाल के उसे अच्छे से mix कर लिया है अब जो bread की slice की हमने किनार निकाली थी उस bread की slice को हम थोड़ा सा इसमें soak करेंगे make sure की जादा soak ना करें जो excess water है उसे हम अच्छे से निच्छे ओड़ लेंगे press करके इस तरह से अब इस bread की slice में मैंने यहाँ पे कुछ काजू और किश्मिश को chop करके रखा हुआ यह step optional है आप चाहे तो skip भी कर सकते हैं और और चाहे तो इसमें और तरह के dry fruits में mix कर सकते हैं इस तरह से इसको stuff कर लेंगे और इस तरह से इसका roll बना लेंगे और यह पेड़ा type बन जाएगा आप देख सकते हैं इसको अच्छा से प्रेस करके इसको अच्छा से शेप दे देजिए तो यहाँ मैंने कुछ 5-6 बनाए है यहाँ पे मैंने एक बोल में वेस्ट कर्ड ले लिया है इसमें मैंने यहाँ बीट रूट का पानी चुकुन्दर का पानी डाला है जिससे की हम यह पिंक पैटर्न बनाएंगे आप इसे किसी भी टूथपिक या स्क्यूवेर या किसी चमच के सारे से इस तरह से बना सकते हैं इसे पूरा मिक्स नहीं करेंगे इस पैटर्न को आज इस रहना देंगे चट्णी आप कोई भी ले सकते हैं रेडी मेड या घर में बना के मैंने ये ठोड़ा सा छाटपसाला प्रिंकल किया है आप चाहें तो यहां पे थोड़ा सा अनारदाना भी डाल सकते हैं, मैंने यहां पे बूंदी डाली है, आप देख सकते हैं, यह बहुत ही प्रिटी लुकिंग दही भला प्लेट हमारी सिर्फ पाच मिनिट में रेडी हो गई, so enjoy Kiji Banaii and let me know how it turned out, thank's for watching this video and happy hooli to everyone